गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल प्राइम टीम्स में। तो वैसे ये वीडियो आज जो डबल हेडर था उसके सेकंड मैच को लेके बनाई है, जो होने वाला है PESHAWAR ZALMI vs KARACHI KINGS के बीच। तो छोटा सा Disclaimer वीडियो स्टार्ट होने से पहले आपको दे दूं कि हर वीडियो की तरह इसमें भी गिव अवे, आपको सिर्फ इतना करना है, चैनल Subscribe कर लेना है, बेल आइकन प्रेस कर लेना है ताकि आने वाले वीडियोस की आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। और फिर कमेंट कर देना है आंसर। अब कमेंट क्या करना है वो क्वेश्चन मैं बीच में पूछूंगा, अगर आप वीडियो पूरा देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। छोटा सा क्वेश्चन होगा, अगर सही आंसर दोगे तो दो सौ रुपीज़ का गिव अवे आप जीत जाओगे। तो भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपन कल के रिजल्ट देख लेते हैं। तो कल दो मैच थे, एक था पाकिस्तान सुपर लीग और एक था इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट में ग्लैमॉर्गन वर्सेस सरे का। तो भाई दो, दोनों की टीम आप देख सकते हो, दोनों मैचेस में क्लीन स्वीप किया। Captain Marnus Labuschagne, vice captain सब बना रहे थे सैम करन को, लेकिन हमने बनाया जेसन रॉय को। सिक्सटी प्लस रन बनाए और सैम करन सिर्फ एक विकेट और एक विकेट लिया और चार रन बना के चलते बने। ठीक है, तो ये देखना पड़ता है कि किसके सामने किसको वाइस कैप्टन बनाना है। पॉइंट्स सैम करन के ज़्यादा थे तो सब सैम करन को बना के चले गए। और यहाँ पे सब ले रहे थे वैन टेंडर वेंडर गटीन, हमने लिया प्रेम सिसोदिया को। क्यों? क्योंकि वो स्पिनर थे और जो सामने वाली टीम है उसमें स्पिनर्स खेलने वाले ज़्यादा अच्छे प्लेयर्स नहीं हैं। और जो PSL में हुआ था, PSL में सब क्या कर रहे थे, सब ले रहे थे नजीबुल्लाह की जगह मार्टिन गप्टिल, और ड्रॉप किसको कर रहे थे, हसन अली या फिर आप ख्वाजा या मनरो में से एक को ड्रॉप कर रहे थे। लेकिन मैंने वीडियो में साफ बता दिया था कि अगर चेस करेगी तो मनरो या ख्वाजा में से एक अच्छा करेगा, और पहले बैटिंग करेगी तो टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा, जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी। तो वही हुआ, कराची किंग का जो टॉप ऑर्डर था उसमें से शर्जील जल्दी आउट हो गए, शर्जील के बाद मार्टिन गप्टिल जल्दी आउट हो गए, तो फिर नजीबुल्लाह की ऑटोमेटिकली बैटिंग आनी थी और उन्होंने रन बना दिए। ठीक है, तो यही सोचना पड़ता है, किसी ने नजीबुल्लाह नहीं लिया था। और रिजल्ट्स आप देखोगे तो हंड्रेड प्लस पॉइंट से जो था वो क्लीन स्वीप किया था सबने। रिजल्ट्स आप चेक कर सकते हो, प्ले स्पॉट पे स्पेशली मैं खेलता हूँ। कम एंट्री फीस है, कंपटीशन कम है। और कंपटीशन कम क्यों है, आप यहाँ पे पॉइंट्स का डिफरेंस देख लो, ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट से जीता था। आप भी प्ले स्पॉट डाउनलोड करके खेल सकते हो, लूडो खेल पाओगे वहाँ पे, लूडो खेल के पैसे जीत पाओगे, साथ में फैंटेसी तो खेलते ही हो। आ, मैं पर्सनली भी जो है प्ले स्पॉट को काफ़ी प्रेफरेंस देता हूँ, तो आप भी डाउनलोड कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं आज के मैच से। तो PESHAWAR ZALMI vs KARACHI KINGS कब होगा? ट्यूसडे को रात को साढ़े ग्यारह बजे। जो पहला मैच होगा साढ़े छः बजे, उसका वीडियो अपलोडेड है, जाके देख लेना। वेदर रिपोर्ट की बात करें तो क्लियर है, thirty seven degree Celsius sunny. Venue and pitch info same venue रहेगा, Sheikh Zayed stadium Abu Dhabi UAE. Pitch report तो अबू धाबी एक बैलेंस्ड विकेट अभी तक आपको दिखा है, लेकिन जो बैट्समैन है वो स्ट्रगल कर रहे हैं, खासकर फर्स्ट इनिंग में जो बैटिंग करता है उनको, और वो भी टॉप ऑर्डर के। बाकी मिडिल ऑर्डर वाले तो ऐसे मारते हैं जैसे वो अलग ही ट्रैक पे खेलते हों। एवरेज स्कोर यहाँ की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में 158 के आसपास जा रहा है और सेकंड इनिंग में 142। ओवरऑल 126 मैचेस हुए हैं, उनके बेसिस पे ये एवरेज स्कोर निकाला है। हाईएस्ट टोटल अफगानिस्तान ने बनाया था 225। विकेट्स की समरी आपको बता दूं तो पेसर्स ज़्यादा ले रहे हैं, ये आपको साफ साफ दिख रहा है, फर्स्ट इनिंग में भी सेकंड इनिंग में भी। फर्स्ट इनिंग में स्पिनर तो बिल्कुल ही विकेट नहीं ले रहे हैं, सिर्फ 12 विकेट लिए हैं, और सेकंड इनिंग में भी सिर्फ 22, यानी बहुत कम है।
पेसर्स और स्पिनर्स का रेशियो देखोगे तो पेसर्स ऑलमोस्ट डबल विकेट ले रहे हैं जितने स्पिनर्स ले रहे हैं उसके हिसाब से, तो आपकी टीम में पेसर्स होने चाहिए अच्छे खासे। रिसेंट मैचेस इस ग्राउंड पे देखोगे तो एक मैच कल हुआ था, कराची ने ही खेला था वो मैच। कराची ने इस्लामाबाद के साथ खेला था, पहले बैटिंग करते हुए 190 प्लस बनाया था, जिसमें नजीबुल्लाह और बाबर आजम ने अच्छी इनिंग्स खेली थी। फिर भी जो है वो इस्लामाबाद ने चेस कर लिया। क्यों? क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि जो भी टीम चेस करेगी उसका टॉप ऑर्डर चलेगा और वो टारगेट चेस कर सकती है। रिसेंट मैचेस अगर आप देखना चाहो तो स्कोर देखोगे आप 170 के अंदर ही दिखेगा। लेकिन एक चीज़ जो इसमें नोटिस करोगे अगर आप सारा समरी वगैरह खोल के, तो आपको एक चीज़ दिखेगी कि जो नाइट वाले मैचेस हैं उनमें जो टीम फर्स्ट बैटिंग करती है उसका टॉप ऑर्डर नहीं चलता है और जो चेस करती है उसका टॉप ऑर्डर चलता है। यानी जो फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करती है उसके मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन आपको लेना ज़रूरी है, साथ में जो फर्स्ट इनिंग में बॉल डालती है उसके न्यू बॉल बॉलर्स आपको ले, लेना ज़रूरी है। ये थी रिसेंट मैचेस की समरी। टीम परफॉर्मेंस और पॉइंट्स टेबल पे बात कर ली थी कि कौन कौन सी टीम कहाँ है। तो PESHAWAR ZALMI ने आठ खेले, चार जीते और चार हारी है, थर्ड है पॉइंट्स टेबल पे। और KARACHI KINGS की बात करें तो भाई सात खेले हैं, सात खेले, कल का मैच मिला लोगे तो छः की जगह सात खेले, चार हारी और तीन जीती है, फोर्थ है ये पॉइंट्स टेबल पे, ठीक है। तो देख KARACHI KINGS के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है, अगर ये मैच हारती है तो फिर उनका क्वालिफिकेशन थोड़ा सा खतरे में पड़ सकता है। इसलिए कराची के कैप्टन कल बोला था इमाद वसीम ने कि कुछ चेंजेस करेंगे, वो चेंजेस क्या हो सकते हैं उसकी बात हम करेंगे आगे। स्क्वाड्स वगैरह मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिए थे, सीधे प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन पे आएंगे। तो PESHAWAR ZALMI की तरफ से कामरान अकमल और हैदर अली ओपन करना चालू रखेंगे। कामरान अकमल के आप लास्ट रिकॉर्ड्स देखोगे तो एक में थर्टी फाइव है, उससे पहले फिफ्टी नाइन, यानी दो मैचेस से अच्छे फॉर्म में अच्छे टच में दिखे हैं। और दोनों ही मैचेस की एक चीज़ आप नोटिस करोगे कि जब पहले बैटिंग कर रहे हैं तो काफ़ी अच्छा स्कोर कर रहे हैं। यहाँ देखोगे thirty five, fifty nine, fifty eight, और जब चेस कर रहे हैं तो कंपैरेटिवली थोड़ा सा वीक परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन चेस करते हुए एक हंड्रेड भी है इनके पास, तो ये ध्यान रखना, ड्रॉप तो करना ही मत। हैदर अली की बात करें, प्लेयर अच्छा लेकिन अभी उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है। शोएब मलिक, शोएब मलिक आपके लिए आज इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, सब वाइस कैप्टन कामरान अकमल के साथ जाएंगे। आप मलिक को बना सकते हो, क्यों बताऊंगा आगे, खासकर जब पहले बैटिंग करे PESHAWAR ZALMI। डेविड मिलर ठीक है अच्छे फॉर्म में, अगर पहले बैटिंग करती है पेशावर तो लेना कंपलसरी हो जाएगा आपके लिए, जैसा कि बताया कि मिडल ऑर्डर लेना है जो भी टीम पहले बैटिंग करे। उसके बाद शेरफेन रदरफोर्ड लास्ट मैच में फिफ्टी सिक्स की एक इनिंग खेली पहले बैटिंग करते हुए। Wahab Riaz, Fabian Allen, Rovman Powell, Umaid Asif और मोहम्मद इरफान और मोहम्मद इरमान, इमरान, ये रहेंगे इनके मीडियम पेसर्स। और स्पिनर, स्पिनर देखोगे तो सिर्फ एक स्पिनर है फेबियन एलन, और Shoaib Malik part time ball डाल देंगे। मीडियम पेसर की तरफ आप देखोगे तो उमैद आसिफ, जिनको लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन मिली थी, काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड्स थे उस वजह से। मोहम्मद इमरान, मोहम्मद इरफान और वहाब रियाज, ये रहेंगे इनके मेन मीडियम पेसर्स। बेंच पे देखोगे तो फिडल एडवर्ड्स हैं, अबरार अहमद है, अमाद भट्ट है, मुझे लगता नहीं कोई चेंज होगा। KARACHI KINGS की तरफ से बात करोगे तो और बाबर आजम ओपन करना चालू रखेंगे। लास्ट मैच में ट्वेंटी फाइव बनाए थे बाबर आजम ने, लास्ट मैच में एटी वन बनाए थे, अच्छा ब्रिस्क स्टार्ट दिया था KARACHI KINGS को। उसके बाद मार्टिन गप्टिल जल्दी फ्लॉप हो गए थे। अब मार्टिन गप्टिल आ, इस मैच में लेना है या नहीं उसकी बात हम करेंगे आगे। अभी के लिए आप प्लेइंग इलेवन देख लो और रिकॉर्ड्स देख लो। तो शर्जील, बाबर और मार्टिन गप्टिल, उसके बाद नजीबुल्लाह ज़ादरान, चाडविक वॉल्टन, इमाद वसीम इमाद वसीम इनके ऑलराउंडर, तिसारा परेरा, उसके बाद वकास मकसूद, अरशद इकबाल और मोहम्मद आमिर, कासिम अकरम या अब्बास अफरीदी में से एक खेलेगा। से एक इसलिए खेलेगा या फिर अरशद इकबाल, अब्बास अफरीदी और का, कासिम अकरम में से एक खेलेगा। क्यों? लास्ट मैच में इनके पास स्पिनर की कमी थी, जबकि सामने थे कौन थे सामने? सामने थे इनके पास कॉलिन मनरो, उस्मान ख्वाजा, हुसैन तलत जैसे लेफ्ट हैंडर्स थे, लेकिन इन्होंने अपने ऑफ स्पिनर को ही ड्रॉप कर दिया और उस वजह से जो है मनरो वगैरह को पेस वगैरह से दिक्कत होती नहीं है। मनरो और ख्वाजा जो फॉरेन बैट्समैन होते हैं, तो अब्बास अफरीदी और अरशद इकबाल के पास पेस ज़रूर है, लेकिन उतना अच्छा बॉल डाला नहीं, लाइन लेंथ उसकी जगह कासिम अकरम खिला ले तो हो सकता है मनरो वगैरह को जल्दी आउट करने में ये लोग सक्सेसफुल हो जाते और मैच जीत जाते। तो हो सकता है एक चेंज मुझे दिख रहा है कासिम अकरम। एक और जो चेंज हो सकता है वो ये है कि आमिर यामिन या फिर मोहम्मद इलियास को लेके आ सकते हैं ये लोग, किसकी जगह? अरशद इकबाल की जगह, ठीक है। और कोई चेंज मुझे होता हुआ दिख नहीं रहा है। बेस्ट बैट्समैन की हम बात करें तो कराची किंग्स से मुझे बाबर आजम लग रहा है और बेस्ट बैट्समैन जो बेस्ट बॉलर है वो वहाब रियाज लग रहे हैं PESHAWAR ZALMI की तरफ से। तो ये आज के मैच के बेस्ट बैट्समैन और बेस्ट बॉलर की बात हो गई। वहाब रियाज ने अभी तक 11 विकेट्स लिए इस सीज़न और बाबर आजम की बात करो तो साढ़े तीन सौ प्लस रन बना चुके हैं इस सीज़न, इसलिए मुझे लग रहा है ये दोनों अपनी अपनी टीम के लिए अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। सीरीज़ परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो PESHAWAR ZALMI की तरफ से Sherfane Rutherford seventh highest run scorer हैं, 210 रन स्कोर किए हैं अपने इस PSL के सीज़न में। उसके बाद Shoaib Malik eighth highest run scorer, Haider Ali, तो ये तीन बैटिंग से परफॉर्म कर रहे हैं। बॉलिंग से आप देखोगे तो वहाब रियाज और साकिब महमूद जो अवेलेबल नहीं है। कराची किंग्स की तरफ से बाबर आजम, शर्जील, बॉलिंग से वकास मकसूद, अरशद इकबाल और इमाद वसीम। अब इमाद वसीम को बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं, आज आपको इनको इग्नोर नहीं करना है। क्यों? रिकॉर्ड्स मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ आप पॉज करके प्लेयर्स के जो स्टैट्स हैं वो देख सकते हो। बाबर आजम ने 10 मैच में 52, लास्ट 10 मैचेस के स्टैट्स हैं, तो आप पॉज करके देख सकते हो विकेट्स वगैरह किसने कितने लिए। हेड टू हेड पे हम आते हैं सीधे, तो हेड टू हेड में टोटल 13 मैच खेलें आपस में पेशावर और कराची ने। तो पेशावर आगे है यहाँ पे 8 मैच जीती और कराची 5, लेकिन लास्ट 5 हेड टू हेड मैचेस की बात करोगे तो कराची एक मैच से आगे, यानी कराची 3 जीता और PESHAWAR ZALMI 2। किस किसने परफॉर्म किया है तो भाई किंग्स 6 विकेट से जीता था यहाँ, PESHAWAR ZALMI ने 188 बनाए थे अपने 20 ओवर में। ज़ालमी ने अपने 20 ओवर में 188 बनाया। बोपारा ने 58 की इनिंग्स खेली और शेरफेन रदरफोर्ड ने 46। बॉलिंग देखोगे तो अब्बास अफरीदी के 2 विकेट थे और इलियास के 2 विकेट थे। अब इलियास को क्यों लाया जा सकता है अरशद इकबाल की जगह, वो आपको ये स्टैट्स क्लियर कर देंगे। कराची चेस करने आया, बाबर आजम ने 77, मोहम्मद इमरान का एक विकेट था और नबी के रन थे और साकिब के विकेट थे जो दोनों अवेलेबल नहीं हैं। उससे पहले कराची फिर से 6 विकेट से जीता था। PESHAWAR ZALMI फिर से बैटिंग पहले करी, शोएब मलिक 68, मोहम्मद आमिर के 4 विकेट, है ना, विकेट्स लेते हैं ये पेशावर के अगेंस्ट। तो यहाँ पे चार विकेट लिए, मालिक ने रन बनाए, कराची किंग्स ने फिर से चेस कर लिया। अगर चेस कर रहे हैं तो चेस मास्टर बाबर आजम। और विकेट सेक्शन से यासिर शाह और कार्लोस ब्रैथवेट, एलेक्स हिल्स तीनों ही अवेलेबल नहीं है। उससे पहले भी देखोगे तो कराची फिर से छः विकेट से जीता, कराची हर बार छः विकेट से जीतता है। मार्च तीन दो हज़ार इक्कीस की बात करोगे तो PESHAWAR ZALMI इस बार वन एटी एट बनाए, डिसेंट स्कोर बनाए पहले बैटिंग करते हुए। बोपारा और शरफिन और इलियास वही सेम चीज़ है। और पुरानी बात अगर मैं आपको बताऊं तो इमाद वसीम जो है वो बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं अपनी टीम के लिए, पच्चीस में तीस। और भी है नीचे स्कोर इनके आप देखोगे तो एक मैच में और थे यहाँ, ये लास्ट मैच में देखोगे तो ट्वेंटी सेवन में ट्वेंटी सिक्स। तो इमाद वसीम बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं कराची किंग्स के लिए, तो ये चीज़ आपके लिए ग्रैंड लीग में अच्छी पिक हो सकते हैं आपके लिए अगर आप इमाद वसीम को लेना चाहो तो। बाकी इमाम उल हक को तो खिला नहीं रहे हैं तो इमाम उल हक की बात नहीं करेंगे। यहाँ आप देखोगे तो इमाद वसीम और हसन अली वहाब रियाज। विकेट सेक्शन से मोहम्मद आमिर फिर से तीन विकेट, ऊपर चार विकेट थे, यहाँ तीन विकेट है, यानी लास्ट पांच मैचेस में नौ विकेट ले चुके हैं ये पेशावर के अगेंस्ट। तो मोहम्मद आमिर आपके लिए अच्छी जीएल पिक बन सकते हैं। साथ में स्मॉल लीग में भी लोग इनको इग्नोर करेंगे तो आप इन्हें भी ले सकते हैं। कामरान अकमल की अब क्या बात है कि कामरान अकमल को सब वाइस कैप्टन बना रहे हैं, लेकिन इनका एक ही अच्छा स्कोर था कराची के अगेंस्ट ग्यारह मार्च 2019 की बात है, वो दो साल पहले की, जहां इन्होंने फोर्टी एट बॉल्स में एट्टी सिक्स रन बनाए थे। तो मैं वाइस कैप्टन मलिक को प्रेफर करूंगा आज के मैच में। क्यों, स्टैट्स वगैरह उनका भी एक ही मैच में अच्छा है, लेकिन मुझे लग रहा है आज वो बॉल से कुछ अच्छा कर सकते हैं इस वजह से। अब बात कर लेते हैं अपन अपनी Dream11 team की। लीग के लिए देखोगे तो ऐसा समझ रहे हैं अपन कि PESHAWAR ZALMI जो है वो पहले बैटिंग कर रही है, इसलिए मिडिल ऑर्डर लेने की कोशिश की है मलिक और मिलर। टॉप ऑर्डर से भी कामरान अकमल और हैदर अली जैसे प्लेयर आप ड्रॉप नहीं कर सकते, वरना तीस चालीस बॉल में ही आपसे गेम बहुत दूर ले जाएंगे। और कराची अगर पहले बॉल डाल रही है तो हमें दो न्यू बॉल बॉलर लेने थे, यानी मोहम्मद आमिर और वकास मकसूद, दोनों के लिए आए। आमिर डेथ में भी बॉल डाल देंगे। तो यही सोच के टीम बनाई है कि जो PESHAWAR ZALMI है वो पहले बैटिंग करेगी और पहले बैटिंग कर रही है टीम। तो अभी तक देखा गया है कि टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो रहा है, मिडिल ऑर्डर अच्छा कर रहा है, तो मिलर और मलिक से अच्छा करने की उम्मीद है, इसलिए मलिक को वाइस कैप्टन रखा है। फिर चेस करने वाली टीम का जो टॉप ऑर्डर है वो अच्छा कर रहा है, तो बाबर और शर्जील ले लिया है। तो यही रहेगी स्मॉल लीग की team. Until and unless Karachi पहले बैटिंग करे, कराची पहले बैटिंग करेगा। तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। गिव अवे क्वेश्चन ये है कि आपको बताना है मलिक कितने रन बनाएंगे आज के मैच में, और अगर विकेट लेंगे तो कितने, नहीं तो आप ज़ीरो लिख सकते हो, ठीक है। ये आपका गिव अवे क्वेश्चन है। Hashtag P E S versus K A R यानी पेशावर वर्सेस कराची, और हैशटैग प्राइम टीम्स, ये दो हैशटैग यूज़ करने हैं। फिर आपका आपका आंसर कमेंट कर देना है कमेंट सेक्शन में। मैच खत्म होने के बाद मैं विनर्स डिक्लेयर कर दूंगा अगर कोई होता है तो। बॉलिंग से वहाब रियाज और इरफान लिया है मैंने, दो बेस्ट बॉलर मुझे लग रहे हैं फेबियन एलन के साथ एक स्पिनर जो कि हैं। अब सामने वाली टीम में स्पिन सब अच्छा खेलते हैं, यानी बाबर आजम स्पिन अच्छा खेलते हैं। शर्जील एक लेफ्ट हैंडर है और Fabian Allen left arm लेफ्ट आर्म स्पिनर है, तो मुझे लगता है फेबियन एलन के सामने शर्जील को डालेंगे नहीं। उसके बाद मार्टिन गप्टिल एक है वीक पॉइंट जो स्पिन अच्छी नहीं खेलते हैं। बाकी उन उसके बाद जो आते हैं वो आते हैं नजीबुल्ला, ये सब स्पिन अच्छा खेलते हैं, इनसे कोई दिक्कत नहीं है। तो आप फेबियन एलन की जगह जो है इमाद वसीम ले सकते हो, क्योंकि सामने वाली टीम में उतने अच्छे प्लेयर नहीं है स्पिन के। आप बात कर लो हैदर अली की या फिर कामरान अकमल की, शोएब मलिक तो खैर अच्छा खेलते हैं। तो यही बात है, आपसे मिलता हूँ किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.